Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएँ।
CBSE की प्रतिष्ठा को उस समय तगड़ा झटका लगा जब खुलासा हुआ कि पेपर लीक के कारण दसवीं गणित और बारहवीं अर्थशास्त्र की परीक्षा दोबारा होगी। इसका सीधा असर 22 लाख छात्रों पर पड़ा है। यहाँ हम बताएँगे कि CBSE के पेपर सेट करने की प्रक्रिया क्या रहती है और इस बार कहाँ चूक हुई। CBSE हर साल तीन चार अलग अलग रिसोर्स पर्सन से पर्चा सेट करवाता है। यह रिसोर्स पर्सन कोई CBSE प्रोफेसर हो सकता है तो किसी स्कूल की फैकल्टी भी हो सकती है। इनकी पहचान उजागर नहीं की जाती है। कर नहीं, बल्कि प्रिंट के साथ सीलबंद लिफाफे में रखकर CBSE को भेजे जाते हैं। ये पेपर CBSE के उन अधिकारियों के पास जाते हैं जो डिफिकल्टी लेवल जांचते हैं। इसके बाद अनुवाद होता है और फाइनल पेपर प्रिंट होते हैं। इसके बाद स्टोरेज में रखे जाते हैं। शिफ्ट वाले दिन ये पेपर्स उठाए जाते हैं और परीक्षा केंद्रों पर पहुंचाए जाते हैं, जहां सील तोड़कर बच्चों में बांटे जाते हैं। तो इस बार क्या गलत हुआ? आमतौर पर CBSE पेपर्स का चार सेट तैयार करवाता है। ये चार सेट दिल्ली, शेष भारत, विदेशों में स्थित स्कूलों के लिए होते हैं और चौथा सेट अतिरिक्त रहता है। पेपर लीक होने या कोई दूसरी समस्या आने पर यह चौथा सेट इस्तेमाल किया जाता है। इस तरह हर जोन को तीन अलग अलग सेट मिलते हैं, लेकिन इस बार देश के सभी जोन पर एक ही सेट भेजा गया। यदि ऐसा नहीं किया गया होता तो शायद आज दोबारा परीक्षा की नौबत नहीं आती। बकरी प्रधानमंत्री भी नाराज, सख्त कार्रवाई के निर्देश। मामले में एफआईआर दर्ज करवा दी गई है और जांच शुरू हो गई है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने CBSE के पेपर लीक होने पर गहरी नाराजगी जताई है और इस मसले पर मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर से बात करते सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। बता दें कि CBSE दसवीं व बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं 5 मार्च से शुरू हुई थीं। बारहवीं के विद्यार्थियों ने 26 मार्च को अर्थशास्त्र की परीक्षा दी थी, जबकि 28 मार्च को दसवीं के विद्यार्थियों ने गणित की परीक्षा दी थी, लेकिन दोनों विषयों के प्रश्न पत्र परीक्षा शुरू होने से पहले ही सोशल मीडिया पर वायरल हो गए थे। इसके बाद CBSE ने परीक्षा की शुचिता और छात्रों के हितों का ध्यान रखते हुए दोनों विषयों की परीक्षा रद्द कर फिर से कराने का निर्णय लिया। इससे पहले भी बारहवीं अकाउंटेंसी का पेपर भी लीक होने की बात कही गई थी, लेकिन बोर्ड ने इसे अफवाह बताया था।